हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम एक लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम लेकर के आए हैं जो कि हमें उसे हमें Simplex method की हेल्प से सॉल्व करना है। बट डिफरेंस ये है कि यहाँ पे हमारा जो ऑब्जेक्टिव फंक्शन है वो हमारा मिनिमाइज दे रखा है और क्वेश्चन में मैक्सिमाइज दे रखा होता है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे या हम आज सीखेंगे। तो सबसे पहले हमें इस मिनिमाइज जेड को हमें मैक्सिमम में मैक्सिमम में चेंज करना होता है। तो मैक्सिमम में चेंज करने के लिए हम इस इस पूरे में माइनस से मल्टीप्लाई करा लेते हैं, यानी कि जो हमारा z है इसको माइनस जेड से रिप्लेस कर देते हैं। तो यहाँ से हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन हो जाता है मैक्सिमाइज जेड डैश, जो माइनस जेड है उसे हम जेड डैश लिख देते हैं। और यहाँ पे पूरा हो जाएगा हमारा माइनस का एक्स टू प्लस का थ्री एक्स थ्री का माइनस माइनस का टू एक्स फाइव। फिर यहाँ पे हम लिख देते हैं साइड में कि हमारा जो यहाँ पे जेड डैश है वो हमारा माइनस जेड के इक्वल है। अब सब्जेक्ट टू कंस्टेंट यहाँ पे हम लिख लेते हैं। यहाँ पे पहली हमारी थी थ्री एक्स टू वाली, तो ये हो जाएगा यहाँ से three x two minus x three plus two x five. यहाँ पे हम ऐड कर देंगे स्लैक वेरिएबल। स्लैक वेरिएबल का यूज़ होगा क्योंकि यहाँ पे साइन जो है वो less than less or is equals to में दे रखा है, तो इसलिए यहाँ पे स्लैक वेरिएबल का यूज़ होगा। Then दूसरी वाली हमारी है यहाँ पे minus two x two plus four x three, और यहाँ पे एक्स की पावर फाइव वाला एक्स फाइव वाला टर्म भी मिसिंग है, तो हम यहाँ पहले तो इसे बैलेंस कर लेते हैं। जीरो एक्स फाइव हो जाएगा प्लस यहाँ पे जीरो एस वन और यहाँ पे हम एस टू ऐड कर देंगे, और बैलेंस रखने के लिए हम जीरो एस टू यहाँ ऐड कर देंगे। फिर थर्ड है हमारी minus four x two plus three x three plus eight x five. So यहाँ पे हम बैलेंस कर लेते हैं, पहले तो zero S one plus zero S two लिख देते हैं, और यहाँ पे इसमें स्लैक वेरिएबल हम एस थ्री ऐड कर देते हैं। इसको हम यहाँ पे बैलेंस कर देते हैं जीरो एस थ्री और यहाँ पे जीरो एस थ्री से। इक्वल में हमारा दे रखा था सात सात बारह और दस, तो वो हम यहाँ पे लिख देते हैं सात बारह और ये दस। और ये जो हमने स्लैक वेरिएबल ऐड किए हैं S one S two S three, इन्हें हम यहाँ पे हम अपने ऑब्जेक्टिव फंक्शन में ऐड करते हैं। तो यहाँ पे जो और यहाँ पे जितने भी यूज़ होने वाले वेरिएबल हैं जो हमने यूज़ किए हैं, एक्स टू है, एक्स थ्री है और जो एक्स फाइव है, और जो हमने अपने पास से ऐड किए हैं बेसिक वेरिएबल यानी slack variable S one S two S three, ये हमारे पॉजिटिव होने चाहिए। अब हम टेबल बना लेते हैं और अब हम इसमें सबसे पहले बेसिक वेरिएबल, बेसिक वेरिएबल वो होते हैं जिन्हें हम अपने पास से ऐड करते हैं। तो हमने ऐड यहाँ पे क्या किया, slack variable S one S two S three, तो यहाँ पे हम उन्हें लिख देते हैं S one S two and S three. फिर इसके बाद में हम पहले यहाँ पे लिख लेते हैं सी जे। सी जे हमारी ये जो ये वाली लाइन होती है यानी जो हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन वो होती है, तो यहाँ से हम लिख देते हैं minus one three minus two zero zero zero, मतलब इन सबके कॉफिशिएंट लिख दिए हमने यहाँ पे। Then बात आती है सी बी यानी कॉफिशिएंट ऑफ बेसिक वेरिएबल, तो S one S two S three के कॉफिशिएंट तो वैसे भी जीरो है, यहाँ पे लिख देते हैं zero zero zero. X B की जगह पे हम ये वाली वैल्यू लिखते हैं सात बारह दस, तो यहाँ पे हमारा ये हो जाएगा सात बारह दस। अब यहाँ पे हमें जो पहली वाली लाइन होती है इसके कॉफिशिएंट लिखने होते हैं, फिर हमें दूसरी, फिर तीसरी। तो यहाँ से हम लिख देते हैं तीन माइनस एक दो, फिर वन ज़ीरो ज़ीरो। तो यहाँ से हमारा हो जाएगा तीन माइनस एक दो वन ज़ीरो ज़ीरो। फिर दूसरी में हमारा है माइनस का टू है, फिर फोर है, फिर ज़ीरो है, फिर ज़ीरो है, फिर वन है, फिर ज़ीरो है। फिर है हमारा minus four three eight zero zero one. पे जेड निकाल जेड डैश निकालना होता है, क्योंकि यहाँ पे हमने इस बार जेड को जेड डैश से रिप्लेस करके रखा है, तो वो हमारा होता है यानी C B into X B इनका सम होता है। इसका जो फॉर्मूला होता है वो हमारा ये होता है, z is equals to होता है C B into X B जो होता है इसका सम है मतलब। तो यहाँ पे zero into zero zero into zero zero ही रहेगा, इसका सम भी ज़ीरो रहेगा। फिर यहाँ पे हमें डेल्टा निकालना होता है। डेल्टा जो निकालने का फॉर्मूला होता है वो हमने प्रीवियस वीडियो में सीखा था। डेल्टा निकालने का फॉर्मूला होता है C B into X J और इसमें से माइनस कर देंगे हम सी जे को। तो यानी इसकी इससे मल्टीप्लाई होगी, फिर इसकी इससे मल्टीप्लाई होगी, इसकी इससे मल्टीप्लाई होगी, इन होगी और उसमें से हम इसको घटा देंगे। तो यहाँ ज़ीरो इंटू ज़ीरो ज़ीरो बचेगा और इसमें से हम जैसे यहाँ से सी जे माइनस करेंगे तो ये माइनस माइनस यहाँ पे जाएगा प्लस का वन। फिर यहाँ पे फिर से सारे ये टर्म ज़ीरो हो जाएंगे क्योंकि हमें इसकी इससे मल्टीप्लाई करानी होती है। और फिर इसमें से हम माइनस का थ्री का थ्री माइनस करेंगे तो माइनस थ्री हो जाएगा। इसी टाइप से यहाँ पे बच जाएगा हमारा टू, फिर यहाँ पे ज़ीरो, फिर ज़ीरो ज़ीरो, क्योंकि ये सब ज़ीरो है, इनमें ज़ीरो की मल्टीप्लाई कराएंगे ज़ीरो ही बचेगा और इसमें से ज़ीरो घटाएंगे तो ज़ीरो ही बचेगा। अब हमें यहाँ पे चूज़ करना होता है मोस्ट निगेटिव, तो मोस्ट निगेटिव यहाँ पे एक ही है तो यही हमारा हो गया। तो यानी जो हम मिनिमम रेशियो लेंगे इस बार वो हमारा हो जाएगा X B is divided by X three. तो पहली बात तो जो निगेटिव वाला होता है इसका रेशियो हम लेते नहीं, इसे हम छोड़ देते हैं। अब दूसरे में आते हैं तो यहाँ से हो जाएगा twelve is divided by four, यानी ये वाली डिजिट। फिर इसके बाद में है ten is divided by three. तो जैसे ही फोर को ट्वेल्व को फोर से डिवाइड करेंगे तो यहाँ से हो जाएगा थ्री, और जब टेन को थ्री से डिवाइड करेंगे तो थ्री पॉइंट तो नहीं, तो अगर इन दोनों में कंपेयर करें तो ये तो बड़ा ही होगा। तो यहाँ पे हमें मिनिमम रेशियो चूज़ करना होता है तो हम इसे ले लेते हैं क्योंकि ये हमारा थ्री पॉइंट थ्री समथिंग रहता है। तो अब जो हमारा की एलिमेंट है वो हमें यानी कि इस वाली रो और इसके सामने, यानी कि ये जो हमारा फोर है ये हमारा हो जाएगा इस बार की एलिमेंट। ये हो गया हमारा की एलिमेंट। अब नेक्स्ट में हमें क्या करना होता है, जो हमारा की एलिमेंट होता है उसे हमें वन बनाना होता है और उसके ऊपर नीचे में ज़ीरो बनाने होते हैं। सो, इसको वन बनाने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारी पूरी लाइन है इसको हम फोर से डिवाइड कर देंगे। और एक ध्यान रखना है, जो भी हम ऑपरेशन लगाते हैं, कुछ भी डिवाइड करें सब्सट्रैक्ट करें, तो वो हमें सिर्फ यहाँ इतने में ही लगाना होता है, यानी एक्स बी से लेकर के एस थ्री तक। इधर सी बी में उसका कोई यूज़ नहीं होता। तो इसको हम पहले तो सबसे पहले इस वाली लाइन को हम क्या करेंगे, और हाँ एक चीज़ और, यहाँ से हमारा यानी कि इस बार एस टू रिप्लेस होगा और एस टू की जगह पे हमारा एक्स थ्री आएगा।
तो इसको हम नोट कर लेते हैं। सबसे पहले तो एस वन और एक्स एस टू की जगह पे हमारा एक्स थ्री हो जाएगा और फिर ये हमारा एस थ्री, और एक्स थ्री का जो कॉफिशियंट है वो है थ्री, और एस वन और एस थ्री का कॉफिशियंट तो ज़ीरो ही रहेगा। अब इस वाली लाइन को हमें, इसको हमें वन बनाना है तो फोर से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा थ्री, यानी माइनस का यहाँ पे बच जाएगा एक बट्टा दो, फिर यहाँ पे बच जाएगा एक, ये हो जाएगा ज़ीरो, ये हो जाएगा ज़ीरो, फिर एक हो जाए की जगह हो जाएगा एक बटे चार और ये हो जाएगा ज़ीरो। ये हमने कर लिया, ठीक है। अब इसके जस्ट ऊपर हमें ज़ीरो बनाना होता है, तो इस इसे ज़ीरो बनाने के लिए पहले तो हमें इसे फोर से डिवाइड करना होगा, देन हमें इसमें ऐड करना होगा। तो फोर से तो ये हमने अभी डिवाइड करा है, तो हम क्या करेंगे, इस वाली लाइन को सीधे सीधे उठा के इसमें ऐड कर दे। तो यहाँ से सात और तीन हो जाएगा दस, और तीन में से एक बट्टे दो जाएगा तो यहाँ पे हमारा बच जाएगा पाँच बट्टे दो। सही माइनस में वन ऐड करेंगे प्लस का तो हो जाएगा ज़ीरो, और दो में ज़ीरो ऐड करेंगे दो ही रहेगा, और फिर वन में ज़ीरो ऐड करेंगे वन हो जाएगा, फिर यहाँ ज़ीरो में वन बाई फोर ऐड करेंगे तो बचेगा वन बाई फोर, फिर ज़ीरो में यहाँ पे ज़ीरो ऐड करेंगे ज़ीरो, ठीक है। नेक्स्ट हमें करना है कि अब इस थ्री को हमें ज़ीरो बनाना है, तो इस थ्री को ज़ीरो बनाने के लिए क्या करेंगे, हम इस फोर को पहले तो हम फोर से डिवाइड करेंगे तो यहाँ बचेगा वन, देन हम इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करके इसमें से सब इस वाली में से सब्सट्रैक्ट कर देंगे। तो इसको डिवाइड तो अभी हमने ये करके रखा था, ऐसा करेंगे हम इस वाली लाइन में थ्री से मल्टीप्लाई करा के इससे सब्सट्रैक्ट करा देते हैं, ठीक है। तो जैसे इसमें थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा नाइन, अब नाइन को हम टेन में से हटाएंगे तो बचेगा यहाँ पे वन, यहाँ पे बचा हमारा माइनस का थ्री बाई टू, माइनस के थ्री बाई टू को जब हम यहाँ पे माइनस के फोर और प्लस थ्री बाई टू करेंगे तो यहाँ पे हमारा बच जाएगा माइनस का फाइव बाई टू। यहाँ पे तो वही हमारा थ्री है, तो थ्री में जब हम प्लस के थ्री में से माइनस थ्री करेंगे तो हो जाएगा ज़ीरो। अब यहाँ ज़ीरो है तो एट में से ज़ीरो जाएगा बचेगा एट, यहाँ भी ज़ीरो है तो यहाँ पे ज़ीरो ही बच जाएगा। फिर यहाँ पे ज़ीरो में से हम माइनस का थ्री अपॉन फोर कर देंगे, फिर ये ज़ीरो है ज़ीरो, तो यहाँ पे वन में से जब ज़ीरो जाएगा तो यहाँ पे वन ही बचेगा, ठीक है। हम क्या करते हैं, अब हमें यहाँ पे क्या करना है, इसको हमें ज़ीरो बनाना है, तो इसको ज़ीरो बनाने के लिए फिर से हम इसे फोर से पहले तो डिवाइड करेंगे, फिर थ्री से इसमें मल्टीप्लाई करा के इसमें ऐड करेंगे। तो डिवाइड तो अभी हमने इसी को किया था, तो इस ऐसा करते हैं इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करा के इसमें ऐड कर देंगे, तो यहाँ से हम करते हैं, ठीक है। यहाँ पे माइनस जब वन में से माइनस का थ्री बाई टू जाएगा तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा माइनस का वन बाई टू, ठीक है। अब यहाँ पे थ्री से ऐड मल्टीप्लाई कराएंगे और इसमें ऐड करेंगे तो हो जाएगा ज़ीरो, अब ज़ीरो और तो यहाँ पे बच जाएगा टू, फिर यहाँ पे ज़ीरो है तो यहाँ पे ज़ीरो ही रहेगा, और यहाँ पे जाएगा हमारा थ्री बाई फोर, और जब ज़ीरो में ऐड करेंगे तो हो जाएगा थ्री बाई फोर, और यहाँ पे तो ऑब्वियसली यहाँ पे ज़ीरो है तो ज़ीरो को ज़ीरो में ऐड करेंगे ज़ीरो, और यहाँ पे जेड निकालना होता है, हाँ जेड डैश, जेड डैश इस बार हमारा zero into hundred, zero into ten zero, तो यहाँ से यही वाला बचेगा थ्री थ्री ज़ा नाइन।
मोस्ट नेगेटिव फिर से हमें चूज़ करना है, एक ही है तो अब हम इसे ही मोस्ट नेगेटिव चूज़ कर लेते हैं। तो यहाँ से जो मिनिमम रेशियो मिलेगा वो हमारा हो जाएगा X B is divided by X two, यानी ये वाली एक्स टू से डिवाइड कर रहे हैं। तो ten is divided by five by two, तो इसको ये हो जाएगा टू बाई फाइव, तो यहाँ से हो जाएगा फोर। और जो निगेटिव वाले इनका तो मिनिमम रेशियो लिया नहीं जाता है, तो एक ही है फोर, तो इसी इसी को हम ले लेंगे। तो यानी जो हमें की एलिमेंट मिलेगा वो ये हो जाएगा इस बारी का हमारा। तो इसको की ये की एलिमेंट मिला है, तो यानी कि इस बार जो है हमारा एस वन रिप्लेस हो जाएगा एक्स टू से। तो इसको हमें वन बनाने के लिए फाइव से मल्टीप्लाई करा देते हैं इस वाली पूरी रो को। तो यहाँ से पहले तो हम लिख देते हैं एस वन की जगह पे एक्स टू और एक्स थ्री तो हमारा वहीं रहेगा और ये हमारा हो गया एस थ्री। और एक्स टू का जो कॉफिशियंट था, एक्स टू का कॉफिशियंट ये हमारा माइनस का वन है, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं माइनस वन। एक्स थ्री का कॉफिशियंट वही रहेगा थ्री और एस थ्री तो हमारा ज़ीरो है। तो इस वाली तो सबसे पहले क्या करें, इस वाली रो को हमें, इसको हमें वन बन, इसको हमें वन बनाना है, यानी फाइव बाई टू को। तो फाइव बाई इसमें हम टू इसमें मल्टीप्लाई करेंगे टू बाई फाइव से, तो यहाँ पे तो हमारा हो जाएगा फोर, यहाँ पे हो जाएगा वन, यहाँ हो जाएगा ज़ीरो, और इसमें हम जब मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ जाएगा four is four by five, यहाँ पे हो जाएगा टू बाई फाइव, और यहाँ पे हो जाएगा हमारा वन बाई टेन, और यहाँ पे तो हमारा ज़ीरो बचेगा। अब हमें क्या करना है, इसे ज़ीरो बनाना है। इसे ज़ीरो बनाने के लिए क्या फाइव से डिवाइड कर दें और इसमें ऐड कर दें, ठीक है। तो इसे हम फाइव से डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पे वन बाई टू बचेगा और वन बाई टू को हम इसमें ऐड कर देंगे तो यहाँ से हमारा ज़ीरो हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा इधर इधर जब हम इसमें पहले इसे हम फाइव से डिवाइड कर दें तो यहाँ से बचेगा टू, तो टू और थ्री में ऐड, टू जब थ्री में ऐड होगा तो यहाँ से जाएगा हमारा फाइव और ये वाला हो जाएगा ज़ीरो, और इसे हम फाइव से डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो ही है तो यहाँ पे जाएगा वन, और जब टू यहाँ पे डिवाइड होगा फाइव से तो ये हो जाएगा टू बाई फाइव और ज़ीरो में ऐड होगा तो यहाँ से हो जाएगा हमारा टू बाई फाइव, और ये वन है इसे हम फाइव से डिवाइड कर देंगे तो जगह ज़ीरो में ऐड होगा तो हो जाएगा वन बाई फाइव, और यहाँ पे इसे हम डिवाइड कर देंगे फाइव से तो यहाँ जाएगा वन अपॉइंट ट्वेंटी और यहाँ पे जाएगा वन अपॉइंट फोर। जब इनको हम ऐड करेंगे और सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमें मिल जाएगा थ्री अपॉन टेन। ज़ीरो है, ज़ीरो में ज़ीरो को ऐड करेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा। अब इसे ज़ीरो बनाना है, इसे ज़ीरो बनाने के लिए क्या करेंगे, सीधे इसको उठा के इसमें ऐड कर देंगे, ज़ीरो हो जाएगा हमारा। तो यहाँ यहाँ टेन को पहले वन में ऐड करेंगे तो हो जाएगा इलेवन, और यहाँ पे फाइव बाई टू को फाइव बाई टू में ऐड करेंगे ज़ीरो, ज़ीरो को ज़ीरो में ऐड करेंगे ज़ीरो, टू एट में टू को ऐड करेंगे हो जाएगा टेन, वन को ज़ीरो में ऐड करेंगे हो जाएगा वन। फिर यहाँ पे क्या होगा, माइनस थ्री बाई फोर में प्लस का वन बाई फोर ऐड करेंगे, एल सी का वन बाई टू। फिर यहाँ पे ज़ीरो को वन में ऐड करेंगे बचेगा वन। इसे भी हमें माइनस के वन बाई टू को भी हमें ज़ीरो बनाना है, तो माइनस के वन बाई टू को ज़ीरो बनाने के लिए क्या करेंगे, इसको फाइव से पहले तो हम डिवाइड कर दे रहे हैं और फिर इसमें हम सीधे सीधे इसको ऐड कर देंगे। तो जैसे इसको ऐड करेंगे हो जाएगा ज़ीरो, इसको फाइव से डिवाइड करेंगे ज़ीरो बचेगा, ज़ीरो को ज़ीरो में ऐड करेंगे ज़ीरो हो जाएगा। यहाँ पे जाएगा टू बाई फाइव और टू बाई फाइव जब टू में ऐड होगा तो यहाँ से जाएगा ट्वेल्व बाई फाइव, इसको सॉल्व कर लेंगे।
फिर यहाँ पे वन बाय फाइव बच जाएगा क्योंकि हम इसे फाइव से डिवाइड करें और ज़ीरो में ऐड करेंगे तो बचेगा वन बाय फाइव। यहाँ पे जाएगा वन बाय ट्वेंटी और इसमें ऐड करेंगे थ्री बाय फोर में, जब इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हो जाएगा फोर बाय फाइव और जब यहाँ पे ज़ीरो को डिवाइड करेंगे फाइव से तो जब ज़ीरो में ऐड करेंगे तो बचेगा ज़ीरो। सो ये वाली जो हमारी पूरी रो है ये हमारी हो गई पॉजिटिव, तो यानी delta J is greater or is equals to zero. और यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा जेड डैश, जेड डैश निकालना है इस बार, तो ये तो ज़ीरो हो गया, तो ये हो जाएगा पाँच या पंद्रह और पंद्रह में से चार जाएगा बचेगा ग्यारह। तो इस टाइप से जो हमारा मैक्सिमाइज जेड डैश है वो हो जाएगा ग्यारह। और अगर यहाँ पे एक्स टू लेना है, एक्स टू ये हो जाएगा हमारा, यहाँ पे एक्स टू हमारा हो जाएगा फोर इसके रिगार्डिंग, और यहाँ पे हमारा जो एक्स थ्री है वो हमारा हो जाएगा फाइव, ये हो गया फाइव। और हमारा एक्स थ्री जो हमारा एक्स फाइव वो है नहीं तो उसे हम ज़ीरो लिख देंगे, जो होता नहीं है उसे ज़ीरो लिख दिया जाता है। ये हो गया आंसर। बट हाँ, यहाँ पे हमसे पूछा क्या गया था क्वेश्चन में, क्वेश्चन जो था वो हमें दे रखा था मिनिमाइज जेड में, तो हमें आंसर भी मिनिमाइज जेड में, यानी कि जो हमारा जेड डैश है इसको माइनस जेड से रिप्लेस कर देंगे। यहाँ से जेड डैश में जब माइनस जेड लिख देंगे तो हमें मिल जाएगा मिनिमम जेड, तो मिनिमम जेड जो हमें निकालना है वो जाएगा हमारा माइनस ग्यारह। तो ये हमारा हो गया फाइनल आंसर।